हेलो दोस्तों, कैसे हो? मैं हूं अश्विन और स्वागत है आप सबका Hindi chess videos में। आज के इस वीडियो में आपको Giuoco Piano ओपनिंग में एक ज़बरदस्त डेडली ओपनिंग ट्रिक दिखाऊंगा, जिससे आप जो है वो काफ़ी पॉइंट्स विन कर सकते हो, ऐसा मेरा मानना है। Giuoco Piano ओपनिंग क्या है दोस्तों? E four, E five, knight F three, knight C six and now bishop C four, bishop C five. So ये है Giuoco Piano ओपनिंग, जिसमें अलग अलग काफ़ी मूव ऑर्डर हो सकते हैं। For example E four E five के बाद पहले वाइट चाहे तो bishop C four and then D three and knight C three और उसके बाद नाइट एफ थ्री करके भी जो है सेम टाइप ऑफ पोजीशन में जा सकता है। ब्लैक भी जो है थोड़ा बहुत मूव ऑर्डर चेंज कर सकता है, लाइक पहले नाइट एफ सिक्स उसके बाद जो है बिशप सी फाइव के लिए जा सकता है। बट एनीवेज हम एक टिपिकल पोजीशन पे पहुंचेंगे और उसके बाद हम डिसाइड करेंगे वहाँ से हम किस तरह से गेम को कंटिन्यू कर सकते हैं। So knight F three, knight C six, bishop C four, bishop C five, okay, castling short, knight F six and now D three, castling short, knight C three and D six. So दोस्तों ये पोजीशन जो है वो आप लोगों में से ऑलमोस्ट सभी ने जो है कभी ना कभी ज़रूर खेली होगी। यहाँ पे हम नॉर्मली खेलते हैं बिशप जी फाइव, हम इस नाइट को पिन करते हैं और हमारा आइडिया ये होता है कि हम नाइट डी फाइव लेके जाए और ब्लैक का किंग साइड का जो पॉन स्ट्रक्चर है उसको कुछ डैमेज करने की ट्राई करें, क्योंकि जब भी हम नाइट कैप्चर या तो बिशप कैप्चर खेलेंगे उसको जी पॉन से मारना पड़ेगा। सो ये जो है हमारी ट्राई होती है। और यहाँ पे काफ़ी लोग जो है एच सिक्स खेलते हैं, जिसमें बिशप टू एच फोर के बाद वो इवन जी फाइव के लिए भी जाते हैं। और दोस्तों यहाँ पे नाइट कैप्चर्स जी फाइव जो है वो विनिंग मूव है, ये ऑलमोस्ट सब जानते हैं। बट उसके बाद जो है आगे किस तरह से कंटिन्यू करना है वो उनको नहीं पता होता। तो हम जो है वो आज देखने वाले हैं काफ़ी डिटेल में। या फिर मैंने देखा है कई लोग जो है जी फाइव के बाद बिशप जी थ्री खेल देते हैं, जो कि ये इतनी अच्छी मूव नहीं है, क्योंकि उसके बाद इस बिशप का फ्यूचर जो है ज़रा भी अच्छा नहीं होता, क्योंकि ब्लैक जो है वो बिशप टू जी फोर खेल सकता है, then knight to D four, और वो खुद यहाँ पे कैप्चर करता है। पॉन जब भी डबल होते हैं फाइव में, उसके बाद ये बिशप जो है हमारा जी थ्री पे वो काफ़ी बेकार पीस बन जाता है। सो इसीलिए जी फाइव के बाद यहाँ पे अगर वाइट को कुछ भी चाहिए तो उसको जो है नाइट कैप्चर्स जी फाइव खेलना ही चाहिए। And after H captures on G five, bishop captures on G five. So अब देखिए हमारी थ्रेट है नाइट टू डी फाइव की, जिस केस में हम जो है नाइट विन कर लेंगे। सो वहाँ पे वाइट की पोजीशन टोटली विन हो जाएगी, क्योंकि एक बार नाइट टू डी फाइव पहुँच गया उसके बाद knight capture F six and queen H five, मानो गेम खत्म ही हो गई। So bishop to E six लोग खेलते हैं। सो अब जो है किस तरह से अटैक को कंटिन्यू किया जाए, यहाँ पे दो रास्ते हैं। एक है किंग एच वन एफ फोर और उसके बाद पॉन कैप्चर सी फाइव, और आप जो है अपने रुक को अटैक में शामिल करो। बट यहाँ पे दोस्तों ब्लैक के पास जो है कुछ डिफेंसेस है। फॉर एग्जांपल जब भी हम एफ फोर खेलते हैं वो बिशप ई थ्री ले जाएगा, और जब भी हम कैप्चर करेंगे वो जो है बिशप कैप्चर जी फाइव के लिए भी जा सकता है। सो यहाँ पे मैंने जो है वो कुछ एनालिसिस किया है। सो बिशप ई सिक्स के बाद अब अटैक को किस तरह से कंटिन्यू किया जाए, जैसा कि मैंने बोला किंग एच वन पॉसिबल था, बट उसमें जो है ब्लैक के पास कुछ डिफेंसिव रिसोर्सेज थे। सो हम खेलेंगे नाइट टू डी फाइव, जो कि स्टॉक फिश इलेवन का रिकमेंडेशन है, और आगे चल के वो ब्लैक को जो है काफ़ी परेशानी होने वाली है, वाइट को काफ़ी ज़बरदस्त अटैक मिलने वाला है। सो फोर्स मूव है bishop captures on D five, otherwise हम दोस्तों वहाँ पे नाइट कैप्चर एफ सिक्स या तो बिशप कैप्चर एफ सिक्स खेल सकते थे।
And now pawn captures D five हमें खेलना है। सो हम नाइट पे अटैक करेंगे। सो नाइट कहाँ पे जा सकती है दोस्तों? एक है नाइट डी फोर पे जाएगी, बट नाइट डी फोर में क्या होगा, सिंपल सी थ्री और उसके बाद ये नाइट बचने वाली नहीं है। उसका रीज़न ये है कि नाइट एफ फाइव में हम क्वीन एफ थ्री खेलेंगे जिसमें नाइट पे अटैक होगा और नाइट मूव होती है तो bishop captures on F six just वहाँ पे विनिंग हो जाएगा। So E captures on D five के बाद नाइट दूसरी जा सकती है ए फाइव पे, बट देन फिर हम खेलेंगे queen to F three. So हमारा आइडिया ये है bishop captures on F six का एंड से king to G seven, but अब देखिए rook A to E one and से आप जो है अब किसी भी तरह से इस रुक को डिफेंस में लाने की ट्राई करते हो, क्योंकि यहाँ पे हम खेलना चाहते हैं rook E four and rook G four और बाद में जो है कोई अच्छा रिस्पॉन्स ही नहीं है ब्लैक के पास। So for example rook H eight, then हम खेल सकते हैं रुक ई फोर और आप जो है रुक एच फाइव से डिफेंस करने की ट्राई करते हो, then bishop captures F six check और उसके बाद queen captures on H five, वहाँ पे विनिंग है। So rook to E four के बाद से आप ट्राई करते हो यहाँ पे सी सिक्स वगैरह कुछ खेलने की, but then bishop captures F six जो है वो काफ़ी डेडली है। रीज़न ये है कि क्वीन कैप्चर्स एफ सिक्स के बाद रुक टू जी फोर चेक और अब ये क्वीन जो है वो दे देनी पड़ेगी। सो ओके, यहाँ पे रुक टू ई फोर के बाद गेम मानो जो है वो ब्लैक के हाथ से निकल जाएगी। सो ये पोजीशन जो है वो एक्चुअली वाइट के लिए कम्प्लीटली विनिंग है। So E captures on D five के बाद ना आप नाइट डी फोर खेल सकते हो ना आप नाइट ए फाइव खेल सकते हो। एक रास्ता है knight to B eight. Knight B eight क्यों? क्योंकि यहाँ पे नाइट डी सेवन आ रहा है और ये सेम नाइट जो है वो एफ सिक्स वाली नाइट को जो है सपोर्ट दे रहा है। सो ये दोस्तों मोस्ट प्रैक्टिकल मूव होगी और शायद जो है सबसे अच्छी मूव है ब्लैक के लिए, अगर ब्लैक को जो है यहाँ पे फाइट करनी है तो। एंड नाउ हम खेलेंगे सी थ्री। सी थ्री का रीज़न क्या है? सी थ्री का एक रीज़न है कि हम जो है पोन पुश करना चाहते हैं विथ टेम्पो और उसके बाद बिशप डी थ्री भी गेम में आ सकता है। यहाँ पे knight B to D seven and now queen to F three. और अब देखिए हमारी अब थ्रेट है bishop to B five. So अगर आप केयरफुल नहीं रहते, जैसे आप जो है किंग जी सेवन खेलते हो, आप रुक एच एट को लाना चाहते हो, but then bishop B five काफ़ी डेंजरस है। हमारी थ्रेट है यहाँ पे bishop captures on D seven, जिसमें अगर आप क्वीन कैप्चर्स डी सेवन खेलते हो then queen captures on F six या तो फिर bishop capture F six check जो है दोनों ही वाइट के लिए विनिंग है। और अगर आप नाइट मूव करते हो सिर्फ बी सिक्स पे, बट देन हम खेल सकते हैं सिंपली अब बी फोर और ये बिशप ट्रैप हो जाएगा। और उसी तरह से बिशप बी फाइव के बाद से आप वापस नाइट बी एट के लिए जाते हो, बट अब दोस्तों डी फोर जिसके इसमें ई कैप्चर्स डी फोर के बाद simply rook A to E one और इसी तरह की पोजीशन हम जो है वो आगे भी देखने वाले हैं। और यहाँ पे मेन आइडिया हमारा है rook to E four and rook to G four का। कई केस में हम जो है इवन रुक ई फोर और बाद में जो है उस रुक को एच फोर पे भी ले जा सकते हैं। बट एनीवेज यहाँ पे वाइट की पोजीशन कंप्लीटली विनिंग है। सो क्वीन एफ थ्री के बाद ए सिक्स जो है वो ऑलमोस्ट फोर्स है क्योंकि उसको बिशप बी फाइव स्टॉप करना है। बट अब हम खेल सकते हैं D four. So okay bishop पे अटैक है एंड से pawn captures on D four and अब हम जा सकते हैं रुक ए टू ई वन के लिए और ये पोजीशन जो है वो वाइट के लिए विनिंग है कम्प्लीटली। कैसे है वो डिस्कस करते हैं। फॉर एग्जांपल अगर आप डी कैप्चर सी थ्री खेलते हो then simple queen to G three. So दोस्तों यहाँ पे थ्रेट है bishop captures on F six की, uh, जिस केस में से आप जो है यहाँ पे किंग एच एट जाते हो वहाँ से निकलने की ट्राई करते हो, बट फिर भी जो है इस केस में हम खेल सकते हैं queen to H three check and after king G eight, sorry king G eight, bishop to D three जो है यहाँ पे टोटल विनिंग है, क्योंकि यही आइडिया था जब हमने सी थ्री डी फोर खेला था कि हम अपना बिशप जो है डी थ्री पे लाना चाहते हैं। So rook A to E one के बाद से आप किंग जी सेवन खेलते हो, बट देन अब हम खेल सकते हैं क्वीन टू जी थ्री और यहाँ पे वाइट जो है वो टोटली विनिंग है। रीज़न ये है कि से अब आप जो है D captures on C three खेलते हो, बट देन क्या हो रहा है दोस्तों, simple bishop to D three आ रहा है एंड से rook to H eight, but now bishop captures on F six check, king capture से मारना force and now rook to E six check जो कि सबसे डेडली ट्रिक है, and now F captures on E six, क्योंकि अगर रुक रुक टू ई सिक्स नहीं मिलता है तो वहाँ पे जो है इतना कुछ है नहीं। So okay, rook E six check, F capture E six and now queen to G six check, king E five, queen captures E six check, king D four and now queen to E four checkmate हो रही है। सो क्वीन जी थ्री के बाद और क्या खेला जा सकता है, से आप रुक टू एच एट के लिए जाते हो, बट देन दोस्तों C captures on D four यहाँ पे विन है, क्योंकि bishop captures on D four में bishop to E three discover check में जो है बिशप जा रहा है डी फोर पे। उसी तरह से बिशप अगर आप बी फोर पे खेलते हो तो बिशप जो है डी टू डिस्कवर चेक आएगा और वहाँ पे पीस चला जाएगा। एंड से आप बिशप टू बी सिक्स खेलते हो then bishop capture F six, so double check है इसलिए king capture F six force and now rook to E three. So यहाँ पे हमारा आइडिया है क्वीन टू एफ फोर और उसके बाद rook to G three and game finish हो रही है। सो से आप जो है रुक एच फाइव खेलते हो ताकि आप जो है रुक टू एफ फाइव लाना चाहते हो, but then rook F two E one और यहाँ पे दोस्तों से bishop captures on D four कोई भी random move and then rook to F three check and after rook to F five, queen to H four check and after king G six. यहाँ पे रुक जी थ्री जो है वो कम्प्लीटली विनिंग है क्योंकि रुक जी फाइव खेलना फोर्स और उसके बाद बिशप टू डी थ्री और यहाँ पे ब्लैक चाहे तो रेजिग्नेशन दे सकता है क्योंकि किंग को मूव करना पड़ेगा, उसके बाद रुक कैप्चर्स ऑन जी फाइव या तो फिर queen captures on G five जो है वो विनिंग है। अगर आप जो है किंग जी सेवन जाते हो तो definitely rook captures on G five check और अगर आप किंग जो है उसको एफ सिक्स पे जाते हो then queen captures on G five जो है वो वहाँ पे चेकमेट हो रही है। सो बेसिकली आप कुछ भी खेलो यहाँ पे क्वीन जी थ्री के बाद rook A to E one and उसके बाद जो है king G seven and rook sorry queen to G three के बाद वाइट जो है कम्प्लीटली विनिंग है। सो, कुछ और हम सोच सकते हैं कि रुक ए टू ई वन के बाद किंग जी सेवन खेलना क्या फोर्स था, कुछ और ऑप्शन है कि नहीं। हमने एक ऑप्शन देख लिया दोस्तों, अगर पॉन कैप्चर सी थ्री आता है तो वहाँ पे जस्ट जो है आ, हम विनिंग है। किस तरह से विनिंग है, क्वीन जी थ्री खेल के। सो, उसी तरह से दोस्तों यहाँ पे कुछ और भी खेले फिर भी आपका क्वीन जी थ्री जो है उसमें गेम फिनिश हो रही है। दूसरा आइडिया हमारा ये है कि rook E four and rook H four का आइडिया भी है, जिसमें भी गेम जो है वो जस्ट फिनिश हो सकती है, या फिर rook to E four and then rook to G four. So इसीलिए दोस्तों जब भी आपके सामने जब आप बिशप जी फाइव खेलो, आप इस नाइट को पिन करो और उसमें कोई बंदा एच सिक्स खेलता है तो आपको जो है बिशप एच फोर खेलना चाहिए और उसके बाद अगर वो जी फाइव खेलता है तो डरना नहीं चाहिए। यहाँ पर knight captures on G five खेल के जो है अपनी नाइट का सेक्रीफाइस देके बाद में ब्लैक के किंग पे जो है ज़बरदस्त अटैक करना चाहिए।
सो दोस्तों, कैसी लगी आपको ये deadly chess trick? I hope मेरा वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक दीजिए और अपनी कमेंट देना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद, जय हिंद, बाय बाय।